Hello my dear learners, welcome to Prepp IAS. मेरा नाम है मयूरी भागवानी और आज की डेट है six of March. Six March के The Hindu Newspaper को आज एनालाइज करने वाले हैं हम इस सेशन में और साथ ही देखेंगे जितने भी current affairs आज न्यूज़ में हैं। तो बात करेंगे आज के इस न्यूज़ एनालिसिस के, लेकिन उससे पहले बता दूं कि ट्वेंटी एट्थ मई को है आपका UPSC Prelims। जो भी लोग 2023 वाला Prelims देने वाले हैं उनके पास सिर्फ और सिर्फ गिनती के 83 डेज बचे हैं। तो buck up girls and guys and मेहनत करो, फोकस करो अपने ड्रीम को रियलाइज करने में, बाकी सारे डिस्ट्रैक्शंस को बिल्कुल छोड़ दो। ओके, बढ़ते हैं आगे एंड आपके इस डर को थोड़ा सा कम करने के लिए we are wanting to add some pinch of positivity into your life and preparation. तो आज का पिंच ऑफ पॉजिटिविटी है, the day you plant the seed is not the day you eat the fruit. कई बार क्या होता है कि हम इतनी मेहनत करते हैं, मॉक्स देते हैं, टेस्ट देते हैं, सुबह से रात तक पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी हमें टेस्ट में मार्क्स नहीं आते। तो बहुत डीमोटिवेशन होता है कि इतना पढ़ने के बाद भी मार्क्स नहीं आ रहे तो करें क्या। देखो, ये चीज़ समझना ज़रूरी है कि अगर आपने आज मेहनत करी, ज़रूरी नहीं आपको आज ही उसका रिजल्ट मिल जाएगा। हो सकता है आज नहीं, एक महीने बाद से ही आपको उसका रिजल्ट मिले, यू नेवर नो। लेकिन एक चीज़ कंफर्म है कि आपकी मेहनत हमेशा आपको, जो ईश्वर है, आपके भगवान है, गॉड है, वो आपको हमेशा वो वापस लौटाते हैं। तो सिर्फ मेहनत करने पे फोकस करो, ये मत सोचो कि रिजल्ट मुझे अभी नहीं मिल रहा, कब मिलेगा and so on. Okay, just believe in yourself and believe that you are a fighter. Alright, बढ़ते हैं आगे और आज का जो हमारा The Hindu analysis है उसका पहला आर्टिकल देखते हैं। पहला आर्टिकल है from the page number 1 and this is related to environment. News है about the great Indian bustard. Great Indian bustard जो है एक बहुत ही एंडेंजर्ड सा, बहुत ही रेयर सा एक बर्ड है, ठीक है, जो ज़्यादा नहीं बचे हैं अब हमारे पूरे भारत में या पूरे विश्व में, वर्ल्ड भर में अब ज़्यादा नहीं बचे हैं Great Indian bustard. लगभग 150 इनकी नंबर्स पॉपुलेशन बची होगी। ओके, और मेजरली पाए जाते हैं ये राजस्थान और गुजरात वाले एरिया में। अब यहाँ पे क्या हो रहा है ना, इनको सबसे बड़ा थ्रेट जो है इनके हैबिटेट को या इन ये क्यों एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, एक बड़ा रीजन है ह्यूमन डेवलपमेंट। और ह्यूमन डेवलपमेंट में भी जो सबसे बड़ा रीजन है वो है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक वायर्स और जो हाई टेंशन वायर्स होते हैं ना, ये सबसे बड़ा रीजन है। ये बर्ड्स ऐसे बर्ड्स हैं जो माना जाता है कि one of the heaviest birds हैं जो फ्लाई कर पाते हैं, the heaviest birds that are capable of flying, ये वैसे बर्ड्स हैं तो बहुत ऊंचाई तक नहीं उड़ पाते, पहली चीज़। लेकिन जब ये उड़ते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हाई टेंशन वायर से टकरा जाते हैं, इनको करंट लगता है और इनकी डेथ हो जाती है। लेकिन इसको लेकर एनवायरमेंटलिस्ट जो हैं, सारे जो एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं, बहुत इन्होंने प्रोटेस्ट किए हैं, विरोध किए हैं, उसके बाद जाके कुछ चीज़ें हासिल हुई हैं। अब इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 2019 में कि भाई जितने भी जो लो वोल्टेज वायर्स है ना, electric wires, low voltage electric wires को आप अंडरग्राउंड कर दीजिए, जो हाई वोल्टेज है उनको ज़्यादा अंडरग्राउंड करना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए लो वोल्टेज जो पावर लाइन है उनको आप अंडरग्राउंड कीजिए उन एरियाज में जो प्रायोरिटी एरियाज हैं या जो पोटेंशियल हैबिटेट्स हैं Great Indian bustard के लिए।
तो ये 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। और अभी क्या हुआ है, अभी ये हुआ है कि सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी ने बोला है ये कि राजस्थान में जितने भी सोलर पावर प्लांट्स हैं उनकी इलेक्ट्रिक वायर्स जो हैं, इलेक्ट्रिक पावर लाइंस जो हैं, उनके बारे में ये कहा है सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी ने कि भाई जितनी भी ऐसी वायर्स हैं जो 33 किलो वाट से 33 किलो वोल्ट से कम की एनर्जी या पावर सप्लाई करती हैं तो उनको आप अंडरग्राउंड कर दीजिए। 33 किलो वोल्ट से ज़्यादा की जो वोल्टेज लाइन है उनको अंडरग्राउंड करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे ये चीज़ क्या देखते हुए कही गई है, ये चीज़ ये देखते हुए कही गई है कि जो सोलर पावर प्लांट्स हैं उनको एक तरह से इंसेंटिव रहे कि उनको ए-, एक और डिस्करेजिंग फैक्टर ना आ जाए कि अब उनको अलग से खर्चा ना करना पड़े अपनी सारी पावर लाइंस को अंडरग्राउंड करने का। इसीलिए ये थ्रेशोल्ड रखा गया कि 33 किलो वोल्ट जो है वहाँ से अगर आपकी ज़्यादा की पावर लाइन है, उससे ज़्यादा वोल्टेज की पावर लाइन है तब तो कोई दिक्कत नहीं, अगर उससे कम की वोल्टेज की पावर लाइन है तो आप उसको अंडरग्राउंड कीजिए, क्योंकि ये Great Indian bustard वाला रीजन है। ओके, अब इसमें क्या हुआ कि सोलर पावर प्लांट्स के लिए तो बेनिफिट है कि उनको बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मेजॉरिटी जितने भी सोलर पावर प्लांट्स यहाँ पे हैं वो सारे जो 33 किलो वोल्ट से ज़्यादा वाली पावर लाइंस पे काम करते हैं, बहुत कम है जो इससे कम पे काम करते हैं, तो उनको ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। लेकिन इसमें सारे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। उनका कहना है ऐसे तो आप सारी की सारी पावर लाइंस को बिछे ही रहने दोगे, कुछ नहीं होगा फिर तो, और ऐसे में Great Indian bustard इनसे टकराएंगी और इनकी डेथ हो जाएगी, तो हम कैसे कंजर्वेशन कर रहे हैं Great Indian bustard का। ठीक है, तो ये पूरी न्यूज़ है कि यहाँ पे राजस्थान में बेसिकली सोलर पावर प्लांट्स वाले जितने भी ऐसे पावर प्लांट्स हैं उनको एक बूस्ट देने के लिए ये डिसाइड किया गया कि भाई 33 किलो वोल्ट से ज़्यादा की अगर आपकी पावर लाइन है आपको अंडरग्राउंड करने की ज़रूरत नहीं है, उससे कम की पावर लाइन जो है वोल्टेज पावर लाइन उसको अंडरग्राउंड कीजिए। ओके, नाउ क्वेश्चन खड़ा होता है कि ये भाई जो Great Indian bustard हैं ऑलरेडी कम बचे, 150 बचे हैं बस। ओके, और अगर हम इन प्रायोरिटी एरियाज में भी ये पावर लाइंस को अंडरग्राउंड नहीं करते तो ये हाई टेंशन लाइन से टकरा के इनकी डेथ हो जाएगी। और दूसरी बात ये कि अभी हम चीतास को ला रहे हैं, आप सभी को पता होगा चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोग्राम हमने स्टार्ट किया है, जिसमें हम नामीबिया से, साउथ अफ्रीका से, बोत्सवाना से लेकर आ रहे हैं चीता को और रीइंट्रोड्यूस कर रहे हैं। क्यों भाई? क्योंकि हमारे जो एशियाटिक चीतास थे, जो हमारे खुद के चीता थे, वो एक्सटिंक्ट हो गए हैं। और ये एक्सटिंक्ट अभी नहीं हुए, बहुत पहले हो गए, नाइनटीन फिफ्टीज़ के दौरान ही इनको एक्सटिंक्ट घोषित कर दिया गया था एशियाटिक चीता को। तो एनवायरमेंटलिस्ट का कहना यह है कि सिर्फ 150 बचे हैं Great Indian bustard भी, बहुत टाइम नहीं लगेगा इनको खत्म होने में, फिर ये एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। तो चीता के बाद एक्सटिंक्ट होने वाली दूसरी प्रजाति बन सकते हैं ये, ठीक है, कौन? Great Indian bustard. इसीलिए इसको हमको ध्यान से चलना पड़ेगा और ये जो कंजर्वेशन है इसको ध्यान से रखना पड़ेगा। डेवलपमेंट और नेचर में अगर हमें चुनना है तो हमें नेचर को चुनना पड़ेगा, ये कहना है एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट का। ओके, नाउ देखते हैं Great Indian bustard के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट बर्ड है and one of the most favourite bird species है UPSC का, इसलिए ध्यान रखना है। ओके, तो देखिए Great Indian bustard, इस तरह की बस्टर्ड ये बर्ड दिखती है, हेवीएस्ट बर्ड होती है, ठीक है, बहुत हैवी बर्ड होती है। और ये इनफैक्ट ये भी कहा जाता है कि जब ये रोड पे दौड़ रही है ना, इसके सामने अगर आप एक तलवार रख दोगे ना, दौड़ने में इसको दिखेगी नहीं तलवार, इतनी हैवी बर्ड होती है, ठीक है। ये हैवीएस्ट बर्ड है जो फ्लाई कर पाती है। उसके अलावा देखो ये हाइट वगैरह तो उतना नहीं पूछा जाता, ठीक है, लेकिन 18 केजी का इसका वेट होता है। ओके, 2011 में आईयूसीएन ने इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला है, ठीक है। अब आई होप आपको पता है आईयूसीएन के बारे में, international union for conservation of nature, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्पीशीज को उनके एक्सटिंक्शन या उनके एंडेंजर्ड कितनी है, उनके ऊपर कितना डेंजर है, कितना थ्रेट है, उसके बेसिस पे 9 कैटेगरीज में डाला जाता है। ये 9 कैटेगरीज में जो सबसे ज्यादा खतरनाक है वो होता है extinct and extinct and wild, उसके बाद आता है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में है Great Indian bustard. ओके, और इसके अलावा रेड लिस्ट, इसको रेड लिस्ट कहते हैं बेसिकली, जो 9 कैटेगरीज है ना इनको रेड लिस्ट कहते हैं, रेड लिस्ट की 9 कैटेगरीज बोलते हैं इसको। ओके, कहाँ पे मिलती है Great Indian bustard? मोस्टली आपको मिलेगी राजस्थान गुजरात के एरिया में। ओके, इसके अलावा कई बार क्या होता है ना, पाकिस्तान भी चली जाती है हमारे देश से उड़ के, और यहाँ से यहाँ भी आ जाती है कई बार great Indian bustard. Okay, threats क्या है? थ्रेट्स ये हैं कि एक तो जो क्रॉप क्रॉपिंग पैटर्न है उनके कारण इनका हैबिटेट खराब हो रहा है। रिन्यूएबल एनर्जी के जो सोर्सेज है, जैसे अभी मैं बता रही थी ना सोलर पावर प्लांट्स की जो पावर लाइंस हैं वो एक मेजर इशू है। ट्रांसपोर्टेशन हो गया, पावर लाइंस हो गई, ह्यूमन इंट्रूजन हो गया, डिस्टर्बेंस हो गया, और इन्वेजिव स्पीशीज जो दूसरी स्पीशीज आ गई हैं जिनके कारण इनका कॉम्पिटिशन बढ़ जाता है। ओके ना देखो यहाँ पे देखो ये इमेज देखो, ये इमेज मैंने अलग से स्पेसिफिकली इसीलिए रखी कि आप जरा इसको नोटिस करो और इसको देखोगे तो समझ आएगा कि कौन से हैबिटेट में रहती है। आप जरा इसको देखो तो ये ड्राई ग्रासलैंड है, ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ ड्राई ग्रासलैंड है। ओके, तो कई बार क्या होता है ना कि जब हम इमेज भी देखते हैं तो हमें चीजें याद रहती है, ठीक है, कि ड्राई ग्रासलैंड्स इसके हैबिटेट होंगे तो उस हिसाब से हम डिटेक्ट कर पाते हैं कि कहाँ कहाँ पे ये मिलती होगी। ओके, अच्छा एक और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताऊं कि जहां पे ये Great Indian bustard मिलती है ना, वहीं पे आपको मिलता है ब्लैक बक। ब्लैक बक क्या होता है, काला हिरण जैसे होता है ना, वैसे ही ब्लैक बक है, ठीक है। तो ये भी आपको इन्हीं एरियाज में मिलेगा, ड्राई ग्रासलैंड वाले एरिया में। तो ग्रेट इंडियन बर्स्ट के बस्टर्ड के बारे में पहली चीज ये कि ये हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड होती है, पूरे प्लेनेट पे हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड है। दूसरी चीज ये स्टेट बर्ड है राजस्थान की, राजस्थान की स्टेट बर्ड है। तीसरी ये ड्राई ड्राई ग्रासलैंड और स्क्रब वाले एरियाज में आपको मिलती है। Great Indian bustard जो है, चार बस्टर्ड स्पीशीज मिलती है इंडिया में और उनमें से सबसे बड़ी बस्टर्ड स्पीशी है great Indian bustard. Protection status की बात करें तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में नाइन कैटेगरीज में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड में है। इसके अलावा साइट्स के अपेंडिक्स वन में इसका मेंशन मिलता है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल वन में आती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रोटेक्शन स्टेटस याद रखना। ओके, इसके अलावा अगर आप इसके थ्रेट की बात करोगे तो मेजरली ओवरहेड पावर लाइंस जो है ना वो सबसे बड़ा थ्रेट है और आज की डेट में गुजरात एंड राजस्थान में मेनली ये पाई जाती हैं। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट इशू की तरफ। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा इशू है, ये पेज नंबर 8 पे आपको मिलेगा, साइंस एंड टेक से रिलेटेड है। बायो कंप्यूटर्स बना रहे हैं हमारे साइंटिस्ट और बायो कंप्यूटर्स ऐसे कंप्यूटर्स बना रहे हैं जिसमें वो समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा ब्रेन, ह्यूमन ब्रेन काम कैसे करता है। ब्रेन से रिलेटेड जितनी भी डिसीजेज होती हैं, जैसे जो डीजनरेटिव डिसीजेज होती है, अल्जाइमर हो गया या इस तरह की जो भी डिसीजेज हैं वो क्यों होती हैं, कैसे होती हैं, ये सारी चीज़ें समझने के लिए ये बायो कंप्यूटर्स बनाए जा रहे हैं, मिनी ब्रेन्स बनाए जा रहे हैं। तो मुद्दा क्या है, देखो जो हम चीज़ें मूवीज में इमेजिन वगैरह करते हैं ना वो एक्चुअल में भी हो सकती हैं, और कैसे हो सकती हैं ये समझते हैं। तो देखो सबसे पहले कुछ चीज़ें आपको समझाती हूँ। ऑर्गेनॉइड्स के बारे में समझो पहले। ऑर्गेनॉइड्स क्या होते हैं? ऑर्गेनॉइड्स जैसे देखो समझना है इस चीज़ का, organ plus oid, okay, organ मतलब जो ऑर्गन होता है हमारे बॉडी के नॉर्मल ऑर्गन, और ऑइड का मतलब होता है जैसा, सिमिलर टू ऑर्गन्स। ओके, तो जैसे हम बोलते हैं ना जियोइड शेप है, ठीक है, तो मतलब क्या होता है कि अर्थ जैसा शेप है, ऐसे बोलते हैं ना, वैसे ऑर्गेनॉइड यानी कि सिमिलर टू ऑर्गन। ओके, तो ऑर्गेनॉइड क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ सेल्स होता है और ये ग्रुप ऑफ सेल्स बनाया गया है लैब्स में, जिसमें कि थ्री डायमेंशनल मिनिएचर स्ट्रक्चर्स बनाए जा सकते हैं फुल्ली ग्रोन ऑर्गन्स के। तो आप ऑर्गन्स को, जैसे हम बोलते हैं ना थ्री डी प्रिंटिंग, वैसे ही ऑर्गन्स बेसिकली सेल्स का ग्रुप होगा, सेल्स के ग्रुप को आप किसी भी ऑर्गन के फॉर्म में डेवलप कर सकते हो लैब्स में, इसी को बोलते हैं ऑर्गेनॉइड। तो ये टाइनी ऑर्गन लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि सारे फंक्शंस तो बिल्कुल नहीं कर सकते। देखो हमारी बॉडी जो बनाई है वो ईश्वर ने बनाई है, गॉड ने बनाई है, तो हम ह्यूमंस उतने तो परफेक्ट नहीं हो सकते, लेकिन हाँ काफी सारे फंक्शंस यहाँ पे फिर भी वो ऑर्गन के, पर्टिकुलर ऑर्गन के ऑर्गेनॉइड कर सकते हैं। सारे फंक्शंस नहीं लेकिन काफी सारे। ओके, तो मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनॉइड में आपको सबसेट देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर कोई पर्टिकुलर, अ, काम आपका हाथ कर सकता है तो कुछ पर्टिकुलर काम होंगे जो आपके हाथ करता होगा लेकिन ये ऑर्गेनॉइड ना कर पाए। ओके, तो ये जो ब्लड वेसल्स हैं इनमें ब्लड वेसल्स नहीं होती, इसीलिए ज्यादा ग्रो नहीं कर पाते ऑर्गेनॉइड्स। ओके, अगर ब्रेन ऑर्गेनॉइड की बात करें तो साइंटिस्ट जो है वो न्यूरॉन्स को डेवलप कर रहे हैं। न्यूरॉन्स क्या होते हैं? ब्रेन के जैसे सेल्स होते हैं, ब्रेन के सेल्स को हम न्यूरॉन्स कहते हैं। तो न्यूरॉन्स डेवलप कर रहे हैं और स्पेसिफिक ब्रेन रीजन्स को डेवलप कर रहे हैं, जैसे कि सेरेब्रल कॉर्टेक्स एक रीजन होता है हमारे ब्रेन में, उसको डेवलप कर रहे हैं न्यूरॉन्स की मदद से। तो ऑर्गेनॉइड्स जो हैं ये लैब में ग्रो किए जाते हैं using stem cells. Stem cells जो हैं किसी की भी ह्यूमन बॉडी से निकाले जाते हैं, स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं ये, और इन स्टेम सेल्स को इनफैक्ट यहाँ पे ग्रो करके आप इन स्टेम सेल्स के थ्रू ग्रो करके ऑर्गेनॉइड्स बना सकते हो। और ये जो स्टेम सेल्स हैं ये ऑर्गन से लिए जा सकते हैं या फिर अडल्ट सेल्स भी लिए जा सकते हैं जो स्टेम सेल की तरह बिहेव करें। इनको हम इंड्यूस्ड प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल कहते हैं। तो ऑर्गेनॉइड जो हैं वो ब्रेन का आप देखोगे ब्रेन के ऑर्गेनॉइड बन गए हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन का, स्मॉल इंटेस्टाइन के, किडनी के, हार्ट का, स्टमक का, आईज का, लीवर, पेनक्रियास, प्रोस्टेट, salivary glands, इन सभी के ऑर्गेनॉइड्स बन चुके हैं। मतलब इनके जैसे सिमिलर काम करने वाले जो हमारे लैब ग्रोन टिश्यूज हैं, लैब ग्रोन सेल्स हैं, उनके थ्रू हमने ऐसे ऑर्गन्स डेवलप कर लिए जो कि पूरे तरह से फंक्शनल तो नहीं है लेकिन काफ़ी फंक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। ऐसे में ऑर्गेनॉइड क्यों हम डेवलप कर रहे हैं, हमारा साइंस एंड टेक में ज़रूरत क्या है हमें ये ऑर्गेनॉइड्स डेवलप करने की? तो देखो ऑर्गेनॉइड हमको नई अपॉर्चुनिटीज देते हैं जिससे हम प्रोटीन्स को, जीन्स को पढ़ सकते, समझ सकते, डेवलप कर सकते किसी भी ऑर्गन को। ओके, इससे हम ये समझ सकते हैं कि कैसे म्यूटेशन होता है। म्यूटेशन मतलब ये एक पर्टिकुलर चीज़ है, इसमें कोई जीन है, डीएनए है, जब इसने अपने आप को रेप्लिकेट करा तो इसमें जो जेनेटिक मटेरियल है, डीएनए है, कहीं ना कहीं उसमें चेंजेस आ गए, उसको म्यूटेशन कहते हैं। तो आप कोई भी स्पेसिफिक जीन में अगर कोई म्यूटेशन आया है, उसके कारण कोई डिसीज हुआ है, आप उसका पता लगा सकते हो। ठीक है, रिसर्चर्स ब्रेन ऑर्गेनॉइड्स बना रहे हैं और इन्होंने ब्रेन ऑर्गेनॉइड्स के थ्रू ही ये प्रूव किया कि किस तरह से जीका वायरस दिमाग पे असर डालता है किसी भी एम्ब्रियो के। तो एम्ब्रियो के दिमाग पे कैसे असर जाता है because of the Zika virus, ये भी इन्होंने ब्रेन ऑर्गेनॉइड के थ्रू यहाँ पे प्रूव किया। इसके अलावा साइंटिस्ट जो है स्टेम सेल्स को यूज करके ट्यूमर्स का पता लगाते हैं। ट्यूमर्स से भी स्टेम सेल ले सकते हैं और उसके थ्रू ऑर्गेनॉइड डेवलप करके ये पता लगाते हैं कि ये पर्टिकुलर ट्यूमर अगर किसी पर्सन में हुआ तो क्यों हुआ। इसके साथ में आपको जो ये एबिलिटी है ऑर्गेनॉइड ग्रो करने की, इसमें आप कैंसर स्टेम सेल्स को भी यूज कर सकते हो और उससे समझ सकते हो कि क्या जीन्स, क्या प्रोटीन या क्या कॉजेस फैक्टर्स रहे हैं इस कैंसर के पीछे और कैसे इसको ठीक किया जा सकता है, what is the pathway ahead, ये भी आप समझ सकते हो। साथ में हेल्दी ऑर्गेनॉइड जो है उसको आप यूज करके आइडेंटिफाई कर सकते हो कि उसमें और जो कैंसर वाला या ट्यूमर वाला ऑर्गेनॉइड है उन दोनों में डिफरेंस कहाँ आ रहा है, क्या प्रॉब्लम क्या आ रही है, उसको आप समझ सकते हो। तो ऑर्गेनॉइड जो है वो सेफ्टी और एफिकेसी को भी डिसाइड कर सकता है किसी भी न्यू ड्रग की, ओके, और इसी के साथ प्रिसीशन मेडिसिन के भी आपको करीब ले जाता है। आपको वो बेसिकली क्या होता है कि अभी हमको टेस्ट करना पड़ता है किसी एनिमल पे या किसी और पे मेडिसिन को, ड्रग्स को करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ऑर्गेनॉइड बना लेते हो और चेक कर सकते हो कि क्या सिर्फ इसी जगह पे असर कर रहा है कि बाकी जगह पे भी कर रहा है, इसको बोलते हैं प्रिसीशन मेडिसिन या प्रिसीशन ड्रग सिस्टम। तो ये भी आप चेक कर सकते हो। नाउ बेसिकली हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने रिसेंटली एक प्लान निकाला। ये प्लान क्या के बारे में था? ये प्लान इस बारे में था कि किस तरह से हमें ब्रेन ऑर्गेनॉइड जो है उसके थ्रू एक बायो कंप्यूटर डेवलप करना है। तो इन्होंने एक नया रिसर्च एरिया निकाला, ऑर्गेनॉइड इंटेलिजेंस। ठीक है, याद रखना ऑर्गेनॉइड इंटेलिजेंस के बारे में इन्होंने पता लगाया और ऑर्गेनॉइड इंटेलिजेंस के थ्रू इन्होंने बोला कि अब हमको ब्रेन ऑर्गेनॉइड से डेवलप करना है एक बायो कंप्यूटर। सोच रहे हो ये बहुत आगे की बात जो हमने सोची भी नहीं होगी, वहां तक अब हम पहुंच रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ पे ब्रेन कल्चर को हम लैब में डेवलप करेंगे और इसको, इसको लैब में डेवलप किया ब्रेन ऑर्गेनॉइड को और उसको फिर रियल वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करके हम sensors and input output devices एक तरह से ऐड करेंगे उसमें। तो साइंटिस्ट ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस टेक्नोलॉजी के थ्रू हम ब्रेन की पावर को बढ़ा पाएंगे और ये समझ पाएंगे कि ब्रेन एग्जैक्टली काम कैसे करता है, कैसे कॉग्निशन करता है, कैसे चीज़ों को लर्न करता है, कैसे न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं ब्रेन में, वो सब हम समझ पाएंगे। तो बेसिकली प्रीमाइस क्या है इस इस टेक्नोलॉजी का, तो मैंने आपको समझाया ऑर्गेनॉइड के बारे में, वही सेम चीज़ है कि यहाँ पे हमको ह्यूमन ब्रेन समझना है। अब ह्यूमन ब्रेन को समझना बहुत डिफिकल्ट है, ठीक है। तो इसीलिए रिसर्चर्स जो हैं, रिसर्चर्स अभी तक क्या करते थे, कुछ भी आपको न्यूरो, जैसे न्यूरो जनरेटिव या न्यूरो डिजनरेटिव डिसीज है उसको समझना है तो आप यहाँ पे रैट्स के ऊपर, रैट्स के ब्रेन्स के ऊपर हम एक्सपेरिमेंट करते थे, हमारे साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट करते थे। अभी क्या हो गया है, इस पे हम यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट करते थे वो तो अलग है, लेकिन अभी हम यहाँ पे एक ऐसा सिस्टम डेवलप कर सकते हैं जहाँ पे हम ब्रेन टिश्यू को डेवलप कर सकते हैं लैब में, जिसको हम ब्रेन ऑर्गेनॉइड कहेंगे। ये मिनी ब्रेन्स होते हैं। जैसे अभी तक हमने जो ब्रेन डेवलप किया है ना वो चार एम एम का ब्रेन है, तो चार एम एम के ब्रेन होंगे और इसमें आप ह्यूमन स्टेम सेल्स को यूज करते हो और उसके थ्रू यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल फीचर्स आप ब्रेन के इस ब्रेन ऑर्गेनॉइड को देते हो। सारे फंक्शन ये ब्रेन ऑर्गेनॉइड परफॉर्म नहीं कर सकता, लेकिन मेजर फंक्शन परफॉर्म कर सकता है। ओके, तो बेसिकली ये एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गन होता है ब्रेन। ओके, और इसको समझने के लिए हम यहाँ पे ब्रेन ऑर्गेनॉइड या मिनी ब्रेन से बायो कंप्यूटर की तरफ जाने की सोच रहे हैं। पर यहाँ पे एक इशू है ये है कि ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता इसमें, तो ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता, इसीलिए ये जो ब्रेन है मिनी ब्रेन ये अपने आप से ग्रो नहीं कर सकता। ओके, पर अभी हम कैसे स्टडी कर रहे हैं ब्रेन को, तो देखो साइंटिस्ट क्या चाह रहे हैं कि इस ब्रेन ऑर्गेनॉइड को ट्रांसप्लांट करें रैट्स के अंदर, रैट्स के ब्रेन्स के अंदर, और इन्होंने करके देखा तो इन्होंने पाया कि कनेक्शन तो है। जैसे अगर आप ऐसा कोई ब्रेन ऑर्गेनॉइड रैट के अंदर डालते हो, रैट किसी चूहे के दिमाग के अंदर डालते हो, इस ब्रेन ऑर्गेनॉइड को चार एम एम का है, अगर आप डालते हो और उस चूहे को एकदम लाइट दिखाते हो तो देखा जाता है कि ब्रेन ऑर्गेनॉइड भी एक्टिव होते हैं। जैसे आप अगर मैं हूँ, मैं मेरे सामने अगर एकदम से तेज लाइट आएगी तो मेरा ब्रेन काम करेगा ना उस हिसाब से, मेरी आंखें छोटी कर देगा क्योंकि वो मेरी आंखों को नुकसान पहुंचा सकती है वो लाइट। ये सेम चीज रैट्स में देखी गई। ओके, तो इसका मतलब ये है कि अब हम यहाँ पे ब्रेन डिसीजेस को पढ़ने के लिए तैयार हैं इस ब्रेन ऑर्गेनॉइड को बाहर की दुनिया में इंट्रोड्यूस करके, रियल वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस करके। तो यहाँ पे ह्यूमन ब्रेन ऑर्गेनॉइड्स जो है इनको रैट ब्रेन माइक्रो एनवायरनमेंट में रखा जा रहा है और इसके थ्रू ड्रग्स वगैरह का भी इफेक्ट समझने की कोशिश की जा रही है और ये देखा जा रहा है कि भाई जो लिमिटेशन अभी हैं इस लैब ग्रोन ऑर्गेनॉइड में उसको कैसे ठीक किया जाए। ठीक है, तो इसके बारे में अभी बात हो रही है। अच्छा, लेकिन देखो यहाँ पे कुछ एक, एक दो इशूज हैं, चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस ये कि देखो ये चार एम एम का सिर्फ ब्रेन है, ठीक है, सिर्फ चार एम एम का ब्रेन है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा एक दो मिलियन सेल्स होंगे। ओके, लेकिन हमारा जो एक्चुअल ब्रेन है बहुत बड़ा है और हमारे जो अंदर जो एक्चुअल सेल्स नंबर है वो भी बहुत ज़्यादा है। हमारा ब्रेन जो फंक्शंस परफॉर्म कर सकता है वो भी बहुत ज़्यादा है। तो बाकी जो हमारा एक्चुअल ब्रेन है और ये जो मिनी ब्रेन है उसमें काफ़ी डिफरेंस है। तो अभी भी हमको ये चैलेंजेस है हमारे सामने कि हम कैसे इसको काफ़ी सिमिलर बना सकें। अब ये बायो कंप्यूटर का क्या कंसेप्ट है, देखो यहाँ पे ये जो यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स हैं उन्होंने बोला कि हम इन ब्रेन ऑर्गेनॉइड को मॉडर्न कंप्यूटिंग मेथड्स के साथ जोड़ेंगे और बायो कंप्यूटर्स बनाएंगे। इसमें होगा ये कि हम इन ऑर्गेनॉइड्स की मदद से पता करेंगे कि एग्जैक्टली ब्रेन कैसे काम करता है और इन ब्रेन, ये ब्रेन जो है कैसे स्टिमुलाई लेता है, कैसे रिएक्ट करता है चीज़ों को, कैसे इलेक्ट्रिकल स्टिमुलाई लेता है, कैसे बाकी सारे सेंसरी स्टिमुलाई लेता है, उन सब चीज़ों से हम कनेक्ट करेंगे।
तो यहाँ पे हम देखेंगे कि न्यूरॉन्स का रिस्पॉन्स पैटर्न कैसा है, कुछ भी बाहर का एनवायरनमेंट है उसके हिसाब से कैसे न्यूरॉन्स रिस्पॉन्ड करते हैं, रिएक्ट करते हैं। तो ब्रेन ऑर्गेनॉइड जो है उसको हम डेवलप करने वाले हैं स्टेम सेल के थ्रू, और इसको हम बाहर कंप्यूटर से और अपने इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम से कनेक्ट करेंगे सो दैट हम neuro degenerative disorders, cognitive disorders को समझ सके। और इसी के साथ में ब्रेन ऑर्गेनॉइड की अगर बात करें तो देखो ये इसमें लगभग एक लाख सेल्स होंगे, ठीक है, और ये बहुत छोटा है, ठीक है, ये जो ब्रेन है ये सिर्फ चार एम एम का ब्रेन है। और इसके अलावा यहाँ पे हमको कोशिश ये करनी है कि हम इसकी कंप्यूटिंग कैपेसिटी बनाएं और इस ब्रेन, मिनी ब्रेन को हम काफी सिमिलर बना सके एक्चुअल ब्रेन से। ओके, तो चैलेंज यही है कि अभी हमको लॉन्ग टर्म मेमोरी स्टैब्लिश करनी है इस मिनी ब्रेन में, और इसके लिए अभी भी हमको एक दो साल लगेंगे, लेकिन कोशिश तो जारी जारी रहनी चाहिए। तो हम बेसिकली अल्जाइमर, ऑटिज्म जैसे जो डिसीजन हैं उनका समझ पाएंगे कि एग्जैक्टली क्यों होते हैं और कैसे इसको ठीक किया जा सकता है। ओके, बढ़ते हैं आगे। आई होप आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आया। नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। आरबीआई के एक्स चीफ रघुराम राजन जी ने कहा है कि भाई इंडिया जो है बहुत करीब है हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ से, ठीक है, हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ की तरफ हम बढ़ रहे हैं वापस से। क्यों? क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कम हो गई है, इंटरेस्ट रेट्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं और ग्लोबल ग्रोथ भी बहुत कम हो रही है। तो बेसिकली हिंदू ग्रोथ रेट क्या है ये समझना जरूरी है। और ये जो हिंदू रेट है ये बेसिकली एक ऐसी टर्म है जो इंडिया के उस फेज को दिखाती है, उस फेज को दर्शाती है जहां पे हमारा ग्रोथ, जीडीपी ग्रोथ बहुत कम हो रहा था। ओके, और इंडिया काफी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था at least on the economic front. बाद में हमने एलपीजी रिफॉर्म्स लेकर आए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन लाए, उसके बाद चीजें बदली, लेकिन उससे पहले we were not performing very well. तो ये हिंदू ग्रोथ रेट उसी से रिलेटेड है। तो देखते हैं इसके बारे में कि भाई एग्जैक्टली हिंदू ग्रोथ रेट है क्या। तो ये पहले ग्राफ देखो, इस ग्राफ में देखोगे तो जब हम इंडिपेंडेंट हुए लगभग नाइनटीन फिफ्टीज के आसपास, और ये है नाइनटीन नाइनटीज, तो 1991 में आपको पता है कि एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, जिसके बाद हमने मेजरली ग्रो करना स्टार्ट किया। लेकिन उससे पहले हमारी जो ग्रोथ रेट थी बहुत स्टैग्नेंट था, मतलब नाइनटीन एटीज़ के आसपास भी हम यहाँ पे 3.5% के आसपास ही थे, ठीक है, और उसके बाद भी हम बहुत धीरे धीरे ग्रो कर रहे थे। मेजर हमारी जो ग्रोथ है ना वो यहाँ से शुरू हुई आफ्टर 1991 एलपीजी रिफॉर्म्स। तो ओवरऑल ग्रोथ जो है इकोनॉमी की वो जीडीपी ग्रोथ के हिसाब से देखी जाती है, और एलपीजी पॉलिसीज के बाद हमारे इंडिया का जीडीपी एकदम शूट अप किया एट परसेंटेज प्लस पे, एट परसेंट, एट परसेंट से ज्यादा जीडीपी हमारा रह रहा था। हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ क्या है? ये एक ऐसी टर्म है, एक ऐसी टर्म है जो कि रेफर करती है लो एनुअल ग्रोथ रेट को। तो हमारी इकोनॉमी जो प्री इंडिपेंडेंस के टाइम के और बिफोर एलपीजी रिफॉर्म्स के पहले की जो बात है उस टाइम की इकोनॉमी को ये इंडिकेट करता है जब हमारी ग्रोथ रेट बहुत स्टैग्नेंट हुआ करता था। 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के पहले की ग्रोथ रेट की बात कर रहे हैं, तब 3.5% के आसपास हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट हुआ करता था बिटवीन 1950s टू 1980s।
मतलब हमने 30-40 साल में कुछ भी अपने परफॉर्मेंस में, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस में कुछ भी ग्रोथ नहीं करी, हम वहीं पे अटके हुए थे 3.5% ऑफ जीडीपी ग्रोथ पे। और इसमें भी पर कैपिटा जीडीपी ग्रोथ अगर आप देखोगे दैट वाज जस्ट 1.3%, बहुत कम। ओके, और आप, अब अगर आप देखो 1991 के बाद हम 8% प्लस पे चले गए थे, ठीक है, 9% 8% ये हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट रह रहा था। लेकिन आफ्टर कोविड हम उतना अच्छे से रिकवर नहीं कर पाए हैं। इन्वेस्टमेंट साइकिल हमारी कम हो गई है, जो हमारे देश में प्राइवेट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट है कम हो रहे हैं, साथ ही जो इंटरेस्ट रेट्स हैं बहुत ज़्यादा हैं। तो ये सारे रीजन हैं जिसके कारण हम वापस से पुअर ग्रोथ देख रहे हैं। और उसको यहाँ पे ये कह रहे हैं, एक्स आरबीआई चीफ कह रहे हैं कि हम अपने हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ के पास जा रहे हैं। तो this was just little concept जो आपको समझाना चाह रही थी। देखो नेक्स्ट हमारा इशू है फ्रॉम आईआर इंटरनेशनल रिलेशन से है, इसको आप एनवायरनमेंट से भी कंसिडर कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। तो the issue is, the article is nation secure pact to protect marine life in high seas. तो हाई सीज में मरीन लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए एक मरीन लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए एक बेसिकली एग्रीमेंट साइन हुआ है। तो पहली बार यूनाइटेड नेशन के जो मेंबर्स हैं उन्होंने एक ट्रीटी पे अग्री किया है मरीन लाइफ को हाई सीज में बचाने के लिए। अब पहले हम ये बात करते हैं कि भाई ये हाई सीज क्या होते हैं, फिर आएंगे इस चीज पे। तो देखो हाई सीज होते क्या है, देखो समझो इस चीज को। ये है हमारा लैंड, मान लो ये है लैंड और ये है मान लो इंडिया का जो कोस्ट है ना, ये वो वाला लैंड है। तो ये जब आप देखते हो कोस्ट के बाद समंदर चालू होता है, ओशन शुरू होते हैं, तो इस तरह से आपको ये इनसाइड पैटर्न देखने को मिलता है ओशन बॉडी का, ओशन जो सिस्टम है, ओशन फ्लोर उसका। तो यहाँ तक लैंड है और लैंड के आसपास एक बेस लाइन होती है, वहां तक आपका जो भी पानी है ना उसको इंटरनल वाटर माना जाता है। इसमें सारे रिवर्स आ गए, लेक्स आ गए, और जो शुरू शुरू का पानी होता है कोस्टल वाटर उसको इसमें कंसिडर किया जाता है इंटरनल वाटर्स में। उसके बाद इस बेस लाइन से आगे 12 नॉटिकल माइल्स तक टेरिटोरियल सी मानी जाती है। ओके, उसके बाद यहाँ से इस बेस लाइन से लेकर 200 नॉटिकल माइल्स तक माना जाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, जिसके ऊपर भी इस कंट्री का यहाँ पे सॉवरेन राइट्स होंगे इस एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के ऊपर। लेकिन इस 200 नॉटिकल माइल्स के बाद, इसके बाद हाई सीज शुरू होते हैं जिसके ऊपर किसी भी कंट्री के सॉवरेन राइट्स नहीं है। तो इस हाई सीज का मतलब ये ऐसा हो गया ना कि यहाँ पे मान लो ये एक आपकी कॉलोनी है, यहाँ पे ये आपके घर है, ठीक है, यहाँ पे सामने वाले भी एक कुछ कुछ घर हैं, लेकिन ये जो बीच का रोड है ये तो सबका रोड है, ठीक है, इस पे किसी एक का हक तो है नहीं। लेकिन आप देखते हो कि घर में सफाई आप सिर्फ यहाँ वाले अपने अपने घरों में रखते हो, ये रोड पे कोई सफाई नहीं रखता। तो ये रोड वही हाई सीज हो गए। ओके, जहाँ पे यूज तो सब लोग कर रहे हैं इस हाई सी को, लेकिन इसका ख्याल कोई नहीं रख रहा, इस पे यहाँ पे जो मरीन लाइफ है उसका ख्याल कोई नहीं रख रहा। तो हाई सीज, ये हाई सीज है, इनकी बात हो रही है। तो अगर आप हाई सीज के बारे में देखोगे तो हमारे अर्थ का जितना भी वर्ल्ड का ओशन है वो टू थर्ड ओशन इस हाई सी में आता है। मतलब जितना भी पानी है हमारे देश में, हमारे पूरे वर्ल्ड में जितना भी ओशन वाटर है उसमें 95% वॉल्यूम हाई सीज में आता है। दूसरी चीज, हमारे अर्थ के ऑक्यूपाइड हैबिटेट का 95% पार्ट जो है वो रिप्रेजेंट करती है ये हाई सीज। इसके अलावा हमारे जितनी भी हाई सीज हैं, जितना भी पूरा प्रोटेक्टेड एरिया है, उसमें एक परसेंट भी प्रोटेक्टेड नहीं है ये हाई सीज। ओके, तो ये है हाई सी के बारे में डाटा। नाउ देखो, यूनाइटेड नेशन की जो हाई सी ट्रीटी है, इसे Paris agreement for the ocean भी कहा जाता है। ओके, और ये काम करती है कि भाई जो बायोडाइवर्सिटी है नेशनल जुरिस्डिक्शन के बाहर, उसको कैसे प्रोटेक्ट करना है। तो मरीन बायोडाइवर्सिटी जो है हाई सीज में, देखो मैंने आपको बताया एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है 200 नॉटिकल माइल्स तक का, उस पर तो अलग अलग कंट्रीज की सॉवरेनिटी है, लेकिन इसके अलावा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अलावा इसके बाद जो एरिया आता है ना पानी का, उसको हम कहते हैं हाई सी। और इस हाई सी को यूज सब करते हैं, लेकिन इसको प्रोटेक्ट करने का काम कोई नहीं कर रहा। इसी हाई सी के मरीन लाइफ को, बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये ट्रीटी लाई गई, जिसको पेरिस एग्रीमेंट भी कहते हैं। तो यहाँ पे एम था कि 200 नॉटिकल माइल्स के बाद एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स के बाद जो हाई सीज आती है, जिसके ऊपर किसी भी कंट्री का सॉवरेन राइट नहीं है, वहां पे एक्सप्लोरेशन के लिए जो प्रॉपर रेगुलेशंस बनाया जाए और इन open seas, in high seas में जो मरीन लाइफ है उसको प्रोटेक्ट किया जाए। तो ये ट्रीटी नेगोशिएट होनी है under 1982 United Nation Convention on Law of Seas. तो अनक्लॉज 1982 के अंतर्गत इसका नेगोशिएशन हुआ और सारी कंट्रीज ने बोला कि हम ऐसे ऐसे इसको गवर्न करेंगे। तो बेसिकली अभी तक कोई ट्रीटी नहीं थी जो कि इन एरियाज की बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने का काम करे। ठीक है, इसमें डेडलाइन 2022 रखी गई थी, लेकिन अब जाके 2023 में ये यूनाइटेड नेशंस की ट्रीटी साइन हुई है। अभी बहुत कुछ क्लियर नहीं है इस ट्रीटी के बारे में, लेकिन मेजर मेजर चीजें हमें पता है। तो देखो, ये जो नेगोशिएशन शुरू हुए मरीन प्रोटेक्टेड एरियाज बनाने के लिए शुरू हुए, यहाँ पे ये कहा गया कि कुछ सर्टेन एक्टिविटीज को लिमिट रखेंगे, जैसे कि नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में होता है, वैसे ही मरीन सेंचुरीज जैसी चीजें बनाएंगे। एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट की बातें कही गई, फाइनेंशियल सपोर्ट की बातें यहाँ पे हुई। ठीक है, तो बेसिकली ये सब हो रहा था। अभी तक वर्ल्ड के ओशंस कैसे रेगुलेट हो रहे थे, तो देखो अभी तक एक अनक्लॉज करके ट्रीटी थी जिसके बारे में अभी मैंने बताया ना, United Nation Convention on Law of Sea, ये काम करती थी हाई सीज पे जो जो भी कंट्रीज कुछ ना कुछ एक्टिविटीज कर रही है उनको रेगुलेट करने का। तो अनक्लॉज जो है ये 1982 का कन्वेंशन है और इसमें सभी के टेरिटोरियल सी बाउंड्रीज बताई गई। इसमें बताया गया कि भाई सबको इकोलॉजिकल, जो सबके पास इकोनॉमिक आपका एक्सक्लूसिव जोन होगा 200 नॉटिकल माइल्स तक, यहाँ तक आपकी सॉवरेन राइट्स रहेंगे। एक इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी बनाई गई जिसको काम दिया गया कि भाई अगर ऐसे एरियाज में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होता है दो कंट्रीज के बीच में तो कैसे उसका रेजोल्यूशन करना है, इस सब के लिए तो अथॉरिटीज बनाई गई। लेकिन एक भी ऐसी ट्रीटी नहीं आई जो ओशन की हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए हो, मरीन बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए हो। जबकि सभी कंट्रीज इन ओपन सीज को यूज करते हैं, सभी यहाँ पे ड्रिलिंग करते हैं, ट्रॉलिंग करते हैं, लार्ज स्केल फिशिंग वगैरह सब कुछ करते हैं, कमर्शियल पर्पसेज यहाँ पे कैरी आउट करते हैं, लेकिन इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कोई ट्रीटी नहीं थी। लेकिन यहाँ पे रिस्क भी सबसे ज्यादा था। जैसे अगर आप देखोगे ग्लोबल वार्मिंग, तो सबसे ज्यादा 95% ग्लोबल वार्मिंग ओशंस में ही हो रही है। इसी के कारण थर्मल एक्सपांशन भी हो रहा है, कोरल ब्लीचिंग हो रही है, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, ओशन की हेल्थ खराब हो रही है, बायोकेमिस्ट्री खराब हो रही है, बहुत ज़्यादा फिशिंग हो रही है, जिसके कारण यहाँ पे बहुत सारी स्पीशीज बहुत एक्सटिंक्ट वाली हो चुकी हैं, बहुत एंडेंजर्ड हो चुकी हैं। तो ये सब रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन भी बहुत बढ़ गया और इसीलिए यहाँ पे यूएन ने एक साइन करी ट्रीटी, यूनाइटेड नेशन ने ट्रीटी साइन करी। लगभग 20 साल हो गए नेगोशिएशन का, अब जाके ये ट्रीटी साइन हुई है कि भाई जो ऐसी एरियाज हैं, हाई सीज हैं, वहाँ पे इस मरीन बायोडाइवर्सिटी को कैसे हम प्रोटेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे बोला गया कि एक नई बॉडी हम बनाएंगे, ये नई बॉडी ऐसी होगी जो मैनेज करेगी ओशन लाइफ की जो भी कंजर्वेशन रिलेटेड चीजें हैं उनको। तो यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस की प्लेज ली गई कि भाई थर्टी परसेंट हमको लैंड और ओशन का एरिया एटलीस्ट प्रोटेक्टेड रखना है, ठीक है, एटलीस्ट इसको प्रोटेक्टेड एरिया बनाना है। तो बेसिकली यही सारी चीजें हुई और ये जब ट्रीटी जो बनेगी, मतलब बन चुकी है, इसमें जो सारे प्रोविजन होंगे उसमें सभी रीजन्स के, सभी कंट्रीज के जो भी नेशनल या जो भी उनकी ट्रीटीज हैं या जो भी उनके लॉज हैं रिगार्डिंग प्रोटेक्टिंग द बायोडाइवर्सिटी, उनको सभी को कंसिडर करते हुए इसको बनाया जाएगा। तो अभी बहुत क्लियर तो नहीं है कि इसमें क्या क्या प्रोविजन है, जैसे जैसे क्लियर होगा हम आपके लिए लेकर आएंगे। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट इशू की तरफ, which is related to Megha-Tropiques. ये साइंस एंड टेक से रिलेटेड ही न्यूज है अगेन, और इसमें बेसिकली कहा गया कि इसरो जो है हमारा इंडिया का स्पेस रिसर्च जो ऑर्गेनाइजेशन है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने मेगा ट्रॉपिक्स इसकी इस सैटेलाइट की री एंट्री एश्योर करी और कंट्रोल्ड तरीके से इसको री एंटर करवाया वापस अर्थ के ऊपर। तो इसरो जो है इन्होंने अपना चैलेंजिंग एक्सपेरिमेंट कंप्लीट कर लिया है for the controlled re entry of the decommissioned Megha-Tropiques one satellite. तो ये मेगा ट्रॉपिक्स के बारे में आपको जानना जरूरी है। मेगा ट्रॉपिक एक ऐसी सैटेलाइट है जो इंडिया और फ्रांस ने मिलकर बनाई, इंडिया फ्रांस कोलैबोरेशन से ये सैटेलाइट बनाई गई मेगा ट्रॉपिक्स। 2011 में इसको लॉन्च किया गया था ट्रॉपिकल वेदर और क्लाइमेट को स्टडी करने के लिए। तो मेजरली इसका काम था डाटा सर्विसेज प्रोवाइड करना, साथ में रीजनल और ग्लोबल क्लाइमेट को स्टडी करना इसका काम था। और इसी के लिए यहाँ पे इसको 2011 में लॉन्च किया गया था। अब इसका काम खत्म हो गया, काम खत्म हो गया तो अब बोला गया कि इसको डीकमीशन कर देते हैं। अब देखो कुछ कंट्रीज हैं जैसे चाइना जैसी कंट्रीज हैं, इनका काम हो जाता है ना सैटेलाइट का, फिर भी इसको डीकमीशन नहीं करते हैं, उसको वहीं पड़े रहने देते हैं स्पेस में। अब ये जो स्पेस में जो सैटेलाइट्स ऐसे ही घूमती रहती है बिना मतलब के, बिना काम के, वो क्या करती है बाकी सैटेलाइट्स को नुकसान पहुंचता, पहुंचाती है और स्पेस में एक जंक क्रिएट करती है जिसको स्पेस जंक कहा जाता है। उसके चक्कर में क्या होता है, एक फालतू की सैटेलाइट दूसरी की सैटेलाइट से टकराई, दूसरी तीसरे से टकराई, और ऐसे करके पूरा हमारा जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जो हमने मैकेनिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया ना, वो खराब हो सकता है। ऐसे में इंडिया ने रिस्पॉन्सिबली बिहेव किया और इंडिया ने बोला कि भाई हमारा इस सैटेलाइट का काम खत्म हो गया है, अब इसको डीकमीशन करते हैं और डीकमीशन करके वापस से इसको अर्थ पे ले आते हैं, वहां पे जमा करके रखने का कोई मतलब नहीं है। तो इसीलिए हमने इसकी री एंट्री करवाई, वो भी कंट्रोल्ड तरीके से, सो that किसी को भी नुकसान ना हो। तो पैसिफिक ओशन में इसकी री एंट्री करवाई गई है, ठीक है, मतलब इसका एक्सपेरिमेंट कंप्लीट हो गया है, पैसिफिक ओशन की तरफ इसका री एंट्री होनी थी। तो मेगा ट्रॉपिक की बात करें, ये इंडिया फ्रेंच की ज्वाइंट सैटेलाइट मिशन है जो कि मेजरली वाटर साइकिल को, एनर्जी एक्सचेंजेस को समझने के लिए लाई गई थी।
तो समझना इसमें ये था कि ट्रॉपिकल एरियाज में वेदर और क्लाइमेट कैसे काम करते हैं, कैसे एनर्जी एक्सचेंज होता है, क्या मॉइस्चर बजट रहता है एंड सो ऑन। तो यहाँ पे साइंटिफिक डाटा जो है इसकी मदद से हम एटमॉस्फेयर को समझना चाह रहे थे। मेजर मेजर मोटी मोटी बात ये है। मेगा ट्रॉपिक्स के बारे में क्वेश्चन आया है कि किस दो कंट्री का जॉइंट वेंचर है, तो इंडिया और फ्रांस का। ओके, अब देखो इसमें ये बेसिकली इसरो की वेबसाइट से ही उठाया मैंने। तो यहाँ पे इसरो जो है ये कंट्रोल्ड री एंट्री करवाना था मेगाट्रॉपिक्स वन की। ओके, तो यहाँ पे हुआ क्या कि मिशन लाइफ जो थी सैटेलाइट की तीन साल की थी, अभी हमने काफी इससे मदद ले ली सैटेलाइट से, तो हमने बोला कि बस अब हो गया इसका काम, ठीक है, तो इसलिए इसको वापस लाने की कोशिश अभी की गई। तो जो मेगाट्रॉपिक वन है इसका वेट लगभग हजार केजी था और ये अभी भी सौ साल और काम कर सकती थी, इसमें इतना फ्यूल था कि अभी अच्छे से काम और कर सकती थी। और इसको जो प्लेस किया गया ना ऑर्बिट में, वो ऐसी ऑर्बिट है कि जैसे मान लो ये इक्वेटर है, इक्वेटर से बीस डिग्री टिल्टेड ऑर्बिट में इसको प्लेस किया गया है। ओके, अब यहाँ पे लेफ्ट ओवर फ्यूल काफी था, लेकिन हमने रिस्पॉन्सिबली बिहेव किया, हमने बोला कि नहीं भाई इसको वापस से लाते हैं, तो कंट्रोल्ड तरीके से इसकी री एंट्री हमने वापस से करवाई है, fully controlled atmospheric re entry करवाई है अनइनहेबिटेटेड लोकेशन पे। और कंट्रोल्ड री एंट्री का मतलब यह है कि इसको डी ऑर्बिट कराना, पहले जो ऑर्बिट में इसको लगा रखा था ना वहां से वापस लेकर आना, लो अर्थ ऑर्बिट से वापस लेकर आना एटमॉस्फेयर में, और एटमॉस्फेयर से वापस से अर्थ पर लेकर आना। ओके, तो टारगेटेड सेफ जोन पे इसकी एंट्री करवानी थी, री एंट्री, जो कि हमने उसमें उस एक्सपेरिमेंट में हम सफल हुए हैं। ओके, तो ये था हमारा पूरा article. And last is today's editorial. Editorial जो है this is related to international relations. इसमें बात की गई है इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की, और इसमें बात की गई है कि इंडिया कितना बढ़िया तरीके से बैलेंस कर रहा है आज के टाइम पे जो सिनेरियो है उसमें। और ये बैलेंस सिर्फ इंडिया के लिए फायदेमंद नहीं हो रहा, ये पूरे वर्ल्ड के लिए भी फायदेमंद हो रहा है। कैसे ये बताऊंगी। ओके, तो ये पूरी मेजरली बात की हुई है, लेकिन आगे के चैलेंजेस भी इसमें बताए हुए हैं। तो देखो न्यू दिल्ली जो है एक जियोपॉलिटिकल हाई लेवल पे आज है। जी ट्वेंटी को इंडिया लीड कर रहा है, क्वाड की समिट इंडिया करवा रहा है, फॉरेन मिनिस्टर्स की समिट इंडिया करवा रहा है, voice of global south summit India ने ऑर्गेनाइज करी, तो ये सारी समिट्स इंडिया करा रहा है। ऐसे में अभी ऐसा लग रहा है कि जी ट्वेंटी, क्वाड, इन सब के बाद इंडिया एक हाईलाइट में तो आया है। ओके, और इसके कारण जो पहले हमारी इमेज हुआ करती थी अब वो हमारी इमेज नहीं है, अब हमारी इमेज काफी सुधर रही है पहले से। तो प्री इंडिपेंडेंस डे से लेकर आज जब सेवेंटी फाइव ईयर्स हो चुके हैं हमारी इंडिपेंडेंस को, अलग अलग इंडियन लीडर्स ने इंडिया की बात करी एट द वर्ल्ड लेवल की वर्ल्ड में हमारा रोल क्या है, चाहे फिर वो जवाहरलाल नेहरू जी हों, अटल बिहारी वाजपेयी जी हों, या अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हों। ओके, इन सभी ने अलग अलग तरीके से कोशिश करी कि भाई ये सभी इंडिया को रिप्रेजेंट कर सकें वर्ल्ड रोल में, और इंडिया का जो रोल है वर्ल्ड के लेवल पे उसको बढ़ा सकें। और इसी में इन्होंने एक सॉलिड फाउंडेशन लीड करी है। आज की डेट में कंटेम्प्रेरी इंडिया में वो पाइवटल पोजीशन हम देख पा रहे हैं कि हमारे पास है, हम एक इंपॉर्टेंट रोल निभा रहे हैं वर्ल्ड में, और ये सब हो रहा है because of the current geopolitical situation, जिसमें सबसे बड़ा कारण है रशिया यूक्रेन वॉर। तो अभी जो है हम नेशनल इंटरेस्ट को एडवांस कर रहे हैं by identifying the geopolitical things, तो हमें जियोपॉलिटिक्स भी फेवर कर रहा है। अभी देखो हम यूनाइटेड स्टेट्स की यहाँ पे हमको बेसिकली यूनाइटेड स्टेट जो यूनाइटेड स्टेट्स की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें हमको जगह मिली थी। उसके बाद जी ट्वेंटी में हमको जगह मिली, ठीक है। और यहाँ पे इनफैक्ट जी ट्वेंटी जो वेस्ट को रिप्रेजेंट करता है ज्यादा, उसको हम यहाँ पे चेयर कर रहे हैं अभी के टाइम पे। इसके अलावा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसमें चाइना डोमिनेट कर रहा है उसको भी हम ही चेयर कर रहे हैं। ओके, तो ग्लोबल साउथ का लीडर बनने के काफी चांसेस हमको दिखाई दे रहे हैं। ओके, अब यहाँ पे हम यूएस के भी करीब जा रहे हैं, यानी कि वेस्ट से भी अपने रिश्ते निभा रहे हैं और साथ में रशिया के साथ भी अपने रिश्ते निभा रहे हैं। लेकिन ऐसे में हम चाइना से सीधे कॉन्फ्लिक्ट में नहीं है क्योंकि हम चाइना के साथ भी आगे बढ़ रहे हैं कोऑपरेट करके। ओके, तो यहाँ पे ब्रिक्स हो या शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो, इसमें हम रशिया और आ, साथ में चाइना का साथ दे रहे हैं, लेकिन हम यहाँ पे जी ट्वेंटी क्वाड के थ्रू हम यूएस का साथ दे रहे हैं, तो हम दोनों को बैलेंस करते हुए चल रहे हैं। पर इंडिया चाहता क्या है? इंडिया का सिंपल सा एक ही फंडा है कि भाई हमें एक ऐसी जगह मिले जहां हम ग्लोबल हाई टेबल पे अपनी सीट रिजर्व कर पाए, जैसे कि हम ग्लोबली जो बड़े डिसीजन होते हैं उसमें हमारा एक अच्छा से हो। अब ऐसे में हमने कोशिश करी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में हमको भी परमानेंट मेंबर बनाया जाए, लेकिन अभी वो दूर दिख रहा है, अभी एकदम से तो पॉसिबल वो नहीं है। लेकिन इसके चीज में इसमें इस क्योंकि हम ये पा नहीं पा रहे, इसीलिए हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की डिसफंक्शनैलिटीज को हाईलाइट कर रहे हैं कि देखो भैया अनडेमोक्रेटिक तरीके से काम कर रहा है, और इसीलिए हम जी ट्वेंटी पे फोकस कर रहे हैं कि ये है सही ऑर्गेनाइजेशन, तो क्योंकि यहाँ पे सभी को इक्वल से मिलता है। तो यहाँ पे बेसिकली अभी जी ट्वेंटी का फोकस पॉइंट ये रहा कि जी ट्वेंटी अभी हमारे यहाँ पे समिट हुई और ऐसे में फॉरेन मिनिस्टर्स की समिट हुई, और सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू इंडिया के लिए ये था कि इंडिया ने एक ब्रिज का काम किया बिटवीन रशिया एंड यूएस। जब से रशिया यूक्रेन वॉर शुरू हुई है तब से लेकर आज तक में तब से लेकर आज तक में रशिया और यूएस के रिप्रेजेंटेटिव्स आमने सामने नहीं मिले, लेकिन it was because of India, India की जो बैलेंसिंग स्ट्रैटेजी है उसके कारण जी ट्वेंटी समिट में यूएस भी आया, रशिया भी आया और सभी फॉरेन मिनिस्टर्स आपस में मिले। ओके, तो ये एक मेजर रीजन था जिसके कारण इंडिया एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू अचीव कर पाया और पहले ऐसा नहीं हो पा रहा था। तो न्यू दिल्ली जो है वो काफी अच्छी जगह पे चल रहा है, काफी अच्छे से चल रहा है और ग्लोबल साउथ का लीडर बनने के लिए बिल्कुल पोटेंशियल पावर्स इसके पास हैं। लेकिन एक इशू ये है कि न्यू दिल्ली को भी रियलाइज हो रहा है कि उसको बैलेंस तो करना है, लेकिन चाइना उसको इतनी आसानी से बैलेंस करने देगा नहीं। लेकिन अब यू जो आ, हमारा न्यू दिल्ली, हमारा इंडिया जो है वो अपनी जो लैंग्वेज है उसको रिवाइज कर रहा है, ठीक है, अपनी स्ट्रैटेजी को रिवाइज कर रहा है। पहले हम आइडियलिस्टिक फॉरेन पॉलिसी पे चलते थे, अब हम रियलिस्टिक फॉरेन पॉलिसी पे चल रहे हैं। लेकिन एम अभी भी हमारा वही है कि जो स्टेटस को भी बना हुआ है ना, जो एकदम ऐसी सेम सिचुएशन बनी हुई है, उसको हम रिवाइज करें, उसको रीस्ट्रक्चरिंग करें और इंडिया को परमानेंट मेंबर्स में जगह मिले यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, या फिर बड़े हाई लेवल पर उसको जगह मिले। लेकिन कुछ चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस क्या है? पहली चैलेंज ये है कि जो अभी हम लीड कर रहे हैं जी ट्वेंटी को, एस सी ओ को, सबको चेयर कर रहे हैं, ये एक साल के लिए, उसके बाद क्या करेंगे? तो ये एक साल में जितना हो सके हमें उतना अपॉर्चुनिटीज का फायदा उठाना चाहिए और उतना स्ट्रैटेजिक स्ट्रेंथ अपनी बढ़ानी चाहिए।
दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे इंडिया जो है वो ज़्यादा फ्रेंड्स बना रहा है या ज़्यादा दुश्मन बना रहा है, ये भी देखने की ज़रूरत है। क्या हम लोगों को ज़बरदस्ती ऑफेंड कर रहे हैं? अगर ऐसा है तो हमें अपनी लैंग्वेज और अपने रिएक्शंस को फोकस करना पड़ेगा। हमें डेवलप्ड होने के लिए या आगे बढ़ने के लिए या हाई अपनी ग्लोबल हाई टेबल पर अपनी जगह बनाने के लिए रिएक्शनरी होने की ज़रूरत नहीं है। तो हमें बहुत ध्यान से बातचीत करनी होगी about the super powers, okay? क्योंकि अभी देखा जा रहा है, आप देखते होगे इंस्टाग्राम सोशल मीडिया पे कि बहुत ऐसी चीज़ें चलती कि ये देखो इंडिया ने ऐसा जवाब दिया, ये देखो इंडिया ने वैसा जवाब दिया। अरे भाई ठीक है, अभी हमारा अच्छा चल रहा है, लेकिन आगे के लिए भी तो हमें सोचना है, ओके। और उसके अलावा तीसरी चीज़ की balancing opposite has its limits. आप दो दो लोगों को आपस में हमेशा के लिए बैलेंस नहीं कर सकते। एक समय आएगा जब आपको चूजेस चॉइसेस करनी पड़ेगी, ठीक है, चूज करना पड़ेगा। तो आपको स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप को अभी से इस चीज़ को दिमाग में लेकर चलना चाहिए हमें कि हम किसकी साइड जाने वाले हैं। आगे कॉन्फ्लिक्ट्स क्या होने वाले हैं हमको नहीं पता, लेकिन आगे इनडिसीसिव रहना हमारे लिए मुश्किल पैदा कर सकता है। और साथ में लास्ट चीज़ ये है कि डिप्लोमेटिक हाइज को हमको यूज़ बिल्कुल करना है, लेकिन ऐसे यूज़ करना है कि हम अपने जियोपॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स को लॉन्ग टर्म में भी सर्व कर सकें, ओके। तो बेसिकली फोकस ये है कि 2024 में आने वाले साल में हम क्या-क्या चीज़ें अचीव करते हैं इन टर्म्स ऑफ जियोपॉलिटिक्स। तो ये था पूरा आर्टिकल। और यहाँ पे देखो जी ट्वेंटी को फोकस में रखा गया, तो आप जी ट्वेंटी को प्रिपेयर जरूर करना for prelims and mains, okay, क्योंकि जी ट्वेंटी आपको बहुत मदद करने वाला है और बहुत प्रोबेबल क्वेश्चन बनता है फॉर UPSC, ऑलराइट। तो that was all for today, thank you for watching. अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe to this channel, okay. That was all, thank you for watching and have a very good day.